नमस्कार, दूरदर्शन के चौंसठ वर्षों के सफ़र के इस विशेष कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। आपके साथ मैं हूं मोहिता कोठियाल मनादुली। दर्शकों, जैसे कि आप जानते हैं कि दूरदर्शन की जो शुरुआत हुई थी 1959 को दूरदर्शन की शुरुआत हुई थी और इसके बाद से लगातार दूरदर्शन का कारवां चलता ही जा रहा है और आज दूरदर्शन अपने चौंसठ वर्ष पूरे कर चुका है। इसी के साथ इस कार्यक्रम की बात करने के लिए हमारे साथ हमारे मेहमान यहाँ पर मौजूद हैं। हम कार्यक्रम की शुरुआत यहाँ से कर रहे हैं। तो सबसे पहले जो हमारे मेहमान यहाँ पर मौजूद हैं, इनका ताल्लुक आपसे करवा देती हूँ। हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं अशोक कुमार जी, जो निदेशक अभियांत्रिकी भी हैं और क्लस्टर प्रमुख हैं दूरदर्शन आकाशवाणी उत्तराखंड के।
नमस्कार।
सर, बहुत बहुत स्वागत आपका।
हाँ जी।
इसी के साथ हमारे साथ यहाँ पर डॉक्टर ओम प्रकाश जमलोकी जी भी मौजूद हैं, जो कार्यक्रम पूर्व अधिकारी हैं दूरदर्शन के। सर, बहुत बहुत स्वागत आपका। और इसी के साथ हमारे साथ यहाँ पे गुणानंद जी भी हैं, जो पत्रकार हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत आपका।
नमस्कार।
तो दर्शकों, जैसे कि आप जानते हैं कि दूरदर्शन का सफ़र की शुरुआत बहुत पहले हुई थी। बचपन से हम देखते आ रहे हैं दूरदर्शन के कार्यक्रम, न्यूज़ कैसे आती है, न्यूज़ का संसार क्या होता है, हमने दूरदर्शन से ही जाना है। और इसी के साथ हमने जाना कि किस तरीके से टीवी ने हमारे जो समाज है, हमारी सरकार है, इसमें यहाँ पर शुरुआत की थी। तो यहाँ पे कार्यक्रम की शुरुआत हम यहाँ पे कर रहे हैं। सबसे पहला जो मेरा प्रश्न रहेगा वो हमारा जमलोकी सर से रहेगा। सर, दूरदर्शन के हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, दूरदर्शन की शुरुआत कैसे हुई?
एक्चुअली क्या है कि दूरदर्शन का जो शुरुआत हुई है वो शुरू तो 1955 से तैयारियां शुरू हो गई थी।
जी।
1955 में दिल्ली में औद्योगिक मेला लगता है, तो उसमें एक जर्मनी की कंपनी आई हुई थी, तो उन्होंने क्लोज सर्किट टीवी का वहाँ पर दिखाया कि कैसे काम करता है। और बाद में जब मेला ख़त्म हो गया, वो कंपनी जाने लगी, तो उनको लगा उनका बहुत सामान है, तो उन्होंने बहुत कम रेट पर वो सामान ऑल इंडिया रेडियो को दे दिया, आकाशवाणी को दे दिया। दूसरी तरफ उसी समय एक यूनेस्को की बैठक हुई दिल्ली में, तो उस बैठक में ये निर्णय हुआ कि भाई अगर आप शिक्षा के और ग्रामीण विकास के कार्यक्रम बना सकते हैं तो हम आपको बीस हज़ार डॉलर देंगे।
जी।
तो बीस हज़ार डॉलर वो मिल गए। उसी दौरान क्या हुआ कि एक अमेरिका की कंपनी भी यहाँ आई हुई थी, तो थोड़ा इक्विपमेंट उनसे भी मिल गई। तो ये तीन चार चीज़ें जब मिल गई तो इनको लेकर के 15 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को आकाशवाणी भवन दिल्ली में पांचवीं मंजिल पर एक छोटा सा स्टूडियो बनाया गया और हमारे उस समय के राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने उस सेवा का उद्घाटन किया और उसका नाम दिया गया दूरदर्शन।
जी। जी। जी बिल्कुल। उस वक्त जो कार्यक्रम था सिर्फ आधे घंटे का प्रसारण उस टाइम होता था।
शुरुआत में बहुत कम टाइम का होता था क्योंकि हमारे पास टीवी सेट नहीं थे।
जी।
उस ज़माने में जो टीवी सेट थे लोगों के पास, वो भी जो ये पैसा मिला था इस पैसे से खरीदे गए थे।
जी।
निजी सेट नहीं थे लोगों के पास।
जी।
और निजी सेट तो हमारे यहाँ बहुत देर में आए, 1970 से हमारे यहाँ टीवी सेट बने। उससे पहले जो भी सेट थे वो बाहर से ही लोगों ने इंपोर्ट किए हुए थे। तो एक तरह से ये जो टीवी था ये इलीट क्लास का ही वो था, वही लोग देखते थे, आम आदमी तक उस समय इसकी पहुंच नहीं थी।
जी। जी बिल्कुल, आम आदमी तक उस वक्त रीच नहीं थी टेलीविज़न की, लेकिन उस दौर में भारत में टीवी की शुरुआत होती है दूरदर्शन से। सर आपके पास आना चाहूँगी, जो शुरुआती दौर है उस दौर को किस तरह से देखते हैं आप? क्या लगता है कि उस वक्त गुणवत्ता की अगर हम बात करते हैं, उस गुणवत्ता में किस तरह और अब किस तरह का परिवर्तन देख रहे हैं?
जहाँ तक गुणवत्ता की सवाल है, उसमें बहुत ही गुणात्मक परिवर्तन हुए हैं।
जी, वो आवश्यक भी थे सर।
जी, आज हम जो देखते हैं टीवी में एकदम साफ पिक्चर आती है, साफ आवाज़ आती है।
जी।
और आप याद करें शुरुआत में क्या स्थिति होती थी।
जी।
शुरुआत में तो जैसा हमारे जमलोकी साहब ने बताया कि निजी टीवी नहीं होते थे लोगों के पास, तो वो किसी तरीके से इधर उधर से सुनते थे या देखते थे जो भी है।
जी।
और इसके बाद जब निजी लोग रखना चालू किया तो ब्लैक एंड वाइट आया था, जिसका एंटीना ऊपर टॉप पे लगाते थे जाके, और उसको एक एक कैंडिडेट वहाँ पे लगातार खड़ा रहता था कि इसकी क्वालिटी सही हो रही है।
जी बिल्कुल।
अब कम्युनिकेशन का भी साधन नहीं था, किस तरीके से आवाज़ लगा लगा के दो तीन लोग ऐसे क्रमबद्ध खड़े होते तब जाके चीज़ें कम्युनिकेट होती थी।
हाँ जी, बिल्कुल। जी, हाँ।
मतलब वाकी टाकी टाइप का कुछ नहीं था। आज तो मोबाइल से हम बात कर सकते हैं।
जी।
और उसमें भी अंदाज से हम लोग देखते थे कि ये पिक्चर चल रही है, इसका सर है, ये इसका ये, इस टाइप की चीज़ें जो हम लोग मूवी देखते थे। शुरुआत की बातें, हम लोग तो 54 इयर्स ओल्ड हैं तो समझ सकते हैं ना कि उस टाइम कैसे हम लोग जब बचपन में देखा करते थे।
जी।
पहली मूवी हमने जब शिक्षा देखी तो आपको बताते हैं कि किस तरीके से हम देख पाए उसको। तो इस तरीके से आज आज जब हम देखते हैं तो हमारे पास डिजिटल उसका प्रसारण हो रहा है बहुत ज़्यादा है।
तकनीकी बहुत हाई हो गई है।
हाँ, और कंटेंट वाइज कंटेंट वाइज तो निसंदेह हम लोक सेवक प्रसारक हैं तो हमारा कंटेंट तो बेस्ट होगा ही।
जी।
हम तो हमारा जो उद्देश्य है वो पब्लिक की सेवा है।
जी, बिल्कुल।
हम कोई बिजनेस करने यहाँ नहीं बैठे हैं, हम पब्लिक की सेवा करने के लिए बैठे हैं।
जी, बिल्कुल।
हमारा कंटेंट उत्कृष्ट होना ही होना है, क्योंकि हमारा रास्ता वैसा है।
जी, बिल्कुल, जो हाँ बिल्कुल, जो खबर है हम खबर को खबर के तरह से ही दिखाते हैं सिर्फ।
जी।
सर मैं यहाँ पे गुणानन्द जी आपके पास आना चाहूँगी, आप एक पत्रकार हैं, आपने भी उस दौर के दूरदर्शन को और आज के दौर के दूरदर्शन को देखा है। पत्रकारिता की हम बात करें, न्यूज़ कंटेंट की हम बात करें, उस वक्त के न्यूज़ कंटेंट को अभी के न्यूज़ कंटेंट से कैसे देखते हैं आप?
देखिए, आज तो खबरों का बहुत बड़ा बाज़ार है, मतलब बहुत सारे निजी चैनल हैं और मतलब बहुत सारा सोशल मीडिया भी आ गया। और इन सब के बीच में जब हम चारों तरफ से घूम के आते हैं और जब देखते हैं विश्वसनीयता की बात आती है, ऑथेंटिसिटी की बात आती है, तो तब दूरदर्शन ही याद आता है।
जी।
आप देखिए कि चुनाव परिणाम है, सारे चैनल कितने भी आगे दिखा दें, कितनी भी सीटें दिखा दें, एक उदाहरण दे रहा हूँ कि आ, लेकिन लोग जो रियल स्थिति है उसको देखने के लिए दूरदर्शन को देखते हैं, क्योंकि हम दूरदर्शन ने एक जो विश्वसनीयता बनाई है आम लोगों के जीवन में, वो शुरू से है और वो बनी हुई है, क्योंकि दूरदर्शन बायस नहीं है।
जी बिल्कुल। दूरदर्शन को ही ऑन करता है। जी बिल्कुल।
लोगों को ये लगता है कि जो यहाँ दूरदर्शन में न्यूज़ आती है, जो खबर दिखाई जाती है, वो ऑथेंटिक होती है, वो बैलेंस होती है। उसमें ये नहीं होता कि किसी का पलड़ा भारी दिखा दिया किसी का वो।
जी।
तो ये ये जो ये जो परंपरा है, ये मुझे लगता है कि बहुत समृद्ध परंपरा है और शुरू में भी दूरदर्शन विश्वसनीय था, आज भी है।
बिल्कुल, मतलब हम कहीं ना कहीं सत्यता और आंकड़ों पर हम यहाँ पर बात करते हैं। दूरदर्शन किस तरह की भ्रामक खबरें नहीं परोसता है समाज के सामने। जमलोकी सर, आपके सामने आना चाहूँगी। सर, जिस तरीके से शुरुआत हुई उसके बाद दूरदर्शन लगातार आगे बढ़ रहा है, विभिन्न तरीके के प्रचार माध्यमों के बीच भी दूरदर्शन आगे बढ़ रहा है। उस वक्त के दूरदर्शन में और अब जब लगातार ही आगे बढ़ा, किस तरह की परेशानियां सामने आई?
देखिए, परेशानियां तो ऐसे नहीं है, पर क्योंकि पूरा बहुत बड़ा देश है और जब लोगों की डिमांड बढ़ी तो प्रत्येक क्षेत्र का एक साथ शुरू हुआ कि हमारे यहाँ भी दूरदर्शन केंद्र खुलना चाहिए, हमारे यहाँ भी खुलना चाहिए, लेकिन एक साथ तो पूरे देश में नहीं खुल सकता था।
जी। जी, बिल्कुल। जी बिल्कुल।
तो गवर्नमेंट ने एक पॉलिसी बनाई, कुछ नियम सेट किए और उनके तहत उन्होंने नई नई जगह दूरदर्शन केंद्र खोले। जैसे हमारे लिए सबसे बड़ी मुश्किल हो रही थी कि जो बॉर्डर इलाका है वहाँ पर ख़ास तौर से पाकिस्तान का जो बॉर्डर है वहाँ पर पाकिस्तान टीवी के प्रोग्राम्स को ज़्यादा लोग देख रहे थे।
जी। जी।
तो इसके लिए, इसको तोड़ने के लिए हमने सबसे पहले पहले तो मुंबई केंद्र की स्थापना की और उसके बाद सीधे श्रीनगर केंद्र की स्थापना हुई और वो भी हुई तिहत्तर में, उन्नीस सौ तिहत्तर में।
जी। जी।
और उसी के साथ साथ अमृतसर केंद्र की स्थापना हुई। तो अमृतसर केंद्र उस समय वहाँ प्रोग्राम नहीं बनते थे, दिल्ली दूरदर्शन में ही एक अमृतसर एकांश खोला गया था और प्रोग्राम सारे दिल्ली में बनते थे, उनकी कैसेटें अमृतसर भेजी जाती थी और वहाँ टेलीकास्ट होता था।
जी। जी।
और यहीं से एक बहुत बड़ा परिवर्तन ये दूरदर्शन में आया कि हम फीचर फिल्में दिखाते रहे।
जी, जी, आप देख सकते हैं कि इस वक्त सर आपको रोकना चाहूँगी, यहाँ पे इस वक्त देख सकते हैं कि इस वक्त हमारी टीवी स्क्रीन में यहाँ पर गांधी जी, लक्ष्मीबाई, किस तरीके से यहाँ पे आप देख सकते हैं कार्यक्रम इस वक्त हमारी टीवी स्क्रीन पे चल रहा है। अ, सर, इस बारे में आप कुछ बताना चाहेंगे? ऐतिहासिक सीरियल है हमारा ये दूरदर्शन का, इस बारे में आप कुछ बोलना चाहेंगे? स्वराज।
ये तो हमारा अपना सीरियल है।
जी।
पूरे देश में जो क्रांति हुई, वहाँ से जो भावनाएं निकली कि देश को कैसे स्वतंत्र किया जाए, वहाँ से लेकर के और जब देश स्वतंत्र हो गया वहाँ तक की ये कहानी है। और हमारे जितने नायक थे बड़े बड़े चाहे भगत सिंह हों, चाहे गुरुदत्त हों, उनको लेकर के जो हमारे लोकमान्य तिलक हुई या उन सब की कहानी इस सीरियल में हमारी है।
जी। जी बिल्कुल, हमारे इतिहास को, हमारी संस्कृति को अगर बेहतर तरीके से किसी ने दिखाया है तो कह सकते हैं कि दूरदर्शन ने ही इसे दिखाया है कि आज अगर हम समझ पाते हैं कि रामायण, महाभारत या हमारे जो क्रांतिकारी वीर हैं उन्होंने क्या-क्या हमारे देश के लिए किया, किस तरीके से हमारे देश को स्वतंत्रता मिली, अगर आज हमें उनके नाम पता है तो वो सिर्फ दूरदर्शन की ही देन है सर, कह सकते हैं ना इस बात को हम?
ये कह सकते हैं कि दूरदर्शन ने भारत के विकास में बहुत काम किया।
जी, ज्ञानवर्धक जो कार्यक्रम भी है वो भी ज्ञानवर्धक कार्यक्रम हमें दिए हैं।
सिर्फ ज्ञान सिर्फ शिक्षा में ही नहीं बल्कि मनोरंजन के फील्ड में भी, और ख़ास तौर से जैसे संगीत है, शास्त्रीय संगीत का जो इतनी ज़्यादा आज दिखाई देती है उसके बेस में भी दूरदर्शन की भूमिका है।
जी। जी। जी।
उसी तरह जो खेलों का है तो खेल तो हमारी एक छोटी सी पत्रिका होती थी उस समय, पत्रिका कार्यक्रम खेल जगत।
जी।
आज तो हमारे पास पूरा चैनल है, डीडी स्पोर्ट्स है, पर शुरुआत तो वैसे हुई है ना।
जी, पूरा चैनल है। जी।
हमने सबसे पहले उन्नीस सौ सतासी में जो है रिलायंस कप का दिखाया पूरे उसमें, तो वो जो था हमने बीबीसी मॉडल पर दिखाया।
जी।
एक ओबी वैन थी, छः कैमरे लगे हुए थे, एक आरएफ कैमरा था। तो वो सिर्फ इंडिया वालों ने ही नहीं देखा, सिर्फ हमारे देश ने नहीं देखा, उसको पाक टीवी, उसको ऑस्ट्रेलिया के चैनल नाइन, उसके न्यूजीलैंड, जितने देश क्रिकेट खेलते हैं सब ने उसको दिखाया।
जी। जी।
तो तब लोगों का इंटरेस्ट बढ़ा, लोगों की उस खेल में ज़्यादा रुचि हुई और धीरे धीरे करके सारे ही खेलों में लोगों ने इंटरेस्ट लेना शुरू किया।
जी, बिल जी, बिल्कुल।
तो एक तरह से इसने काम किया है, प्रेरक का काम किया है।
बिल्कुल, हाँ, दूरदर्शन ने कहीं न कहीं बहुत प्रेरणा का काम यहाँ पर किया है। अशोक जी, आपके पास यहाँ पे आना चाहूँगी। जिस तरीके से बात हो रही कि शुरुआत शुरुआत में तकनीकियाँ उतनी नहीं थी हमारे पास, धीरे-धीरे तकनीकियों में बढ़ावा हुआ, हमारी जो क्लैरिटी थी वो भी बढ़ी है।
जी।
उस तकनीकी को बढ़ाने में किस तरीके का मुश्किलें आई या किस तरीके से हम आगे बढ़े?
ये तो ग्लोबल चेंज है। हर जगह पहले एनालॉग में प्रसारण होता था, फिर अब डिजिटल में हुआ, तो हम लोग सब मिलजुल के पूरा करते हैं। उसमें ऐसी कोई ख़ास यहाँ दिक्कत आई हो ऐसा नहीं समझा जा सकता है। ये है कि इसकी गुणवत्ता में बहुत ही ज़्यादा ड्रास्टिक चेंज हुआ है और हम लोग अनुभव करते हैं।
जी।
और आज तो मीडिया के तौर पे आप सोशल मीडिया भी है और भी कई मीडिया के हैं, लेकिन फिर भी जैसा हमारे साथी ने बताया कि इसकी ज़्यादा ही इम्पोर्टेंस है। और मैंने शुरुआत में बता दिया था कि चूँकि हम लोक प्रसारक हैं, बुनियाद यहाँ से बनती है कि हम चूँकि लोक प्रसारक हैं और हम सेवा के जज्बा से यहाँ पे काम करते हैं, हमारा मोटो जो है पैसा कमाना नहीं होता है, जबकि बाकी सारे लोगों का, बाकी जितने भी मीडिया के जो चैनल्स हैं या सोशल मीडिया है, उनका एकमात्र मोटो है पैसा बनाना।
जी।
तो जब मोटो ये है तो उसके लिए वो मोटिवेटेड हैं। हमारा मोटिव है सो, ए, सोशल से, ए, सर्विस करने का, समाज सेवा करने का।
सामाजिक सेवा, जी।
समाज को हम टॉप पे रखते हैं, उसके लिए हमें चाहे सैलरी ज़्यादा मिले या कम मिले, पैसा और फाइनेंस यहाँ पर पहले प्राथमिकता नहीं होती है। तो ये एक महत्वपूर्ण बात होती है जहाँ से हम एकदम अलग हो जाते हैं सबसे, और हमारा सामाजिक दायित्व अपने आप स्वतः स्फूर्त पूरा होने लगता है।
जी।
क्यों ये कहते हैं सभी लोग, सारे आप किसी से भी पूछो कि अरे दूरदर्शन का देखा, हाँ वो ठीक बात होगी, तो उसकी ऑथेंटिसिटी इसलिए बनी है क्योंकि हमारा लक्ष्य बिल्कुल स्पष्ट है।
जी बिल्कुल, विश्वास करते हैं। जी।
और गाय बजाय हमारे सब लोग ये इस लक्ष्य को उसको अपने दिमाग में रखते हैं कि नहीं हमें ये करना है और ये नहीं करना है, तो इसलिए उसकी गुणवत्ता उत्तरोत्तर बढ़िया होती जाती है तकनीकी तौर पर भी।
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल, बहुत ज़रूरी है, ये ज़रूरी भी है कि आपकी जो गुणवत्ता है वो कंस्टेंटली मतलब बेहतर ही हो और उसमें ये एक ये हो कि आप क्या दिखाना चाहते हैं, किस तरीके का दिखाना चाहते हैं।
जी।
सर आपके पास यहाँ पे आना चाहूँगी गुणानंद जी, कंटेंट की अगर हम बात करते हैं यहाँ पे कि हम किस तरह का कंटेंट हम समाज के सामने रख रहे हैं, उसमें अगर हम बात करें दूरदर्शन के कंटेंट को कैसे आप अलग देखते हैं?
देखिए, जैसे मैंने पहले भी कहा था कि कंटेंट कंटेंट और कंटेंट जो होता है किसी भी न्यूज़ का या जो प्रोग्रामिंग होती है तो वो समाज को आधार होता है, समाज के आधार। तो आज जैसे दूरदर्शन है, मैं एक वो कंटेंट की कंटेंट का या उनके प्रचार का मैं इसलिए वो करता हूँ कि जब जब समाज की जिन चीज़ों को, जैसे सर ने भी बताया, अशोक सर ने, कि दूसरे चैनलों का एक एक मात्र मोटो है कि प्रॉफिट अर्न, लेकिन दूरदर्शन समाज की, समाज के हर वर्ग का, हर क्षेत्र का, हर समुदाय का ध्यान रखता है।
जी।
मेरे जैसे uttarakhand की बात करूं तो uttarakhand की लोक कलाओं को प्रश्रय देने का मामला हो, uttarakhand के सीमांत गांव जैसे वाइब्रेंट गांव हैं, अब जो जो अब प्रसार भारती जो करने जा रहा है कि 300 नए चैनल आ रहा है, शिक्षा के प्रचार प्रसार के लिए जो कोशिशें हो रही हैं, तो ये मतलब ये कंटेंट इसके बेस पे होता है कि जिसमें लोकहित, जन कल्याण की भावना हो और जो सरकार की योजनाएं हैं, दूरदर्शन सरकार और समाज के बीच पुल का काम कर रहा है।
जी।
जो सरकारी योजनाएं हैं वो बिल्कुल आम जनता तक, ग्रामीण जनता तक पहुँचे, इसका प्रयास दूरदर्शन ही करता है। इसके अलावा जो निजी चैनल हैं या दूसरे संसाधन हैं वो सीमित है, लेकिन दूरदर्शन की पकड़ सीमांत गांव तक भी है और सीमांत गांव का आदमी भी दूरदर्शन को देखता है।
जी। जी।
और व्यावसायिक प्रतिद्वंद्विता की बात छोड़ दी जाए तो दूरदर्शन एक विश्वसनीय है और लोग आज भी दूर सीमांत गांव से बिल्कुल।
जी, बिल्कुल। और बच्चों के प्रोग्राम, बच्चों के कार्यक्रम भी दूरदर्शन द्वारा किए जाते हैं। आप देख सकते हैं कि आप देख सकते हैं हमारे टीवी स्क्रीन में इस वक्त बच्चों का विशेष ध्यान दूरदर्शन रखता है और बच्चों के लिए विशेष कार्यक्रम यहाँ पर चलाए जाते हैं। कार्टून, जिस तरह के कार्टून आज के जो हम देख रहे हैं, अगर हम कंपैरिजन करें दूरदर्शन में जैसे कार्टून आते थे, वहाँ पर उन कार्यक्रम को ज़्यादा तवज्जो दी जाती थी, बच्चों द्वारा ज़्यादा उन्हें पसंद भी किया जाता था। सर जमलोकी जी, आप क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में, इन कार्यक्रमों के बारे में?
नहीं, सिर्फ कार्टून ही नहीं, जो भी उस समय के कार्यक्रम थे वो जनता को बहुत पसंद थे, वो बहुत लोकप्रिय कार्यक्रम थे, चाहे सीरियल हो चाहे दूसरे कार्यक्रम हो, आमने सामने एक फिल्मों का कार्यक्रम। आज भी हम देखते हैं चित्रहार, उस समय भी देखते थे चित्रहार, तो चित्रहार देखने के लिए उस ज़माने में लोग दूसरे के घरों में जाते थे और
जी। जी, बिल्कुल।
हम्म हम्म सही बात।
दूर दूर जाते थे, तब चित्रहार देखते थे।
कहीं ना कहीं दूरदर्शन की वजह से एक मेल मिलाप भी बना रहता था, क्योंकि कुछ कार्यक्रम दूरदर्शन के ऐसे थे जिन्हें देखने के लिए पूरे कॉलोनी के लोग एक साथ इकट्ठा होते थे।
एक साथ
तो कहीं हम ये कह सकते हैं कि दूरदर्शन ने कहीं ना कहीं आपको एकजुट करा हुआ था। का, किसी कॉलोनी है या फिर कोई बहुत बड़ा सा एरिया, वहाँ पे एक टीवी होगा और सब लोग उनके घर आएंगे कि आपका एक कार्यक्रम है दूरदर्शन का जो बहुत फेमस है, उसको देखने के सब इकट्ठा हो जाएंगे। तो प्रेम भाव भी बना हुआ था दूरदर्शन की वजह से।
हम्म। बिल्कुल मोहना, मैं एक और बात जोड़ना चाहता हूँ जो बहुत अहम बात है।
जी।
मतलब इस सारी प्रतिद्वंद्विता जो मैं कह रहा हूँ कि आज बहुत कंपटीशन है चैनल्स का, न्यूज़ का, दूसरे चैनल का।
जी, बिल्कुल।
कोरोना काल में दो साल में मैं उत्तराखंड की बात करूंगा कि उत्तराखंड में वर्चुअल क्लासेस थी।
जी, बिल्कुल।
भी प्राइवेट स्कूल के बच्चे मोबाइल से और दूसरे उससे एजुकेशन ले रहे थे, उनके पास तरीके थे, उनके पास मोबाइल थे, लेकिन एक गांव का, सीमांत गांव का बच्चा कैसे पढ़े, कैसे वो अपने कोर्स को कवर करें, वो बोर्ड एग्ज़ाम देने थे, दूसरे एग्ज़ाम होने थे।
क जी।
तो तब दूरदर्शन ने वर्चुअल क्लासेस की जो भी जो कंटेंट था, जो भी विषय थे, वो दूरदर्शन के माध्यम से पहुंचाया सरकार ने। और ये ये बहुत बड़ा, मतलब ये कंट्रीब्यूशन सोसाइटी के लिए था, क्योंकि वो जो दो साल का पीरियड रहा वो बहुत खतरनाक रहा और एक ट्रॉमा की स्थिति थी।
जी, बिल्कुल।
और गरीब बच्चों को, सरकारी स्कूल के बच्चों को ये समझ में नहीं आ रहा था कि हम कोर्स कैसे कवर करें।
जी।
तो ऐसे में दूरदर्शन एक कड़ी बन के आया और इस योगदान को लिखा जाएगा और याद रखा जाएगा कि कोरोना काल में हमने जी।
बिल्कुल, जैसे हम हाँ, जैसे हम कहते हैं ना जिम्मेदार नागरिक की हम बात करते हैं, वैसे ही कहीं न कहीं दूरदर्शन एक जिम्मेदार नागरिक की हम कह दें तो जिम्मेदार टीवी चैनल की तरह यहाँ पर है ना, बिल्कुल टीवी चैनल की तरह काम हमने यहाँ पे किया है। जैसे सर ने बात की कोरोना के टाइम की।
नहीं, दूरदर्शन तो पूरी ज़िम्मेदारी के साथ ही करता है। जैसे सर ने अभी कहा कि लोक प्रसारक हैं, तो लोक प्रसारक है तो हमारे कोई फाइनेंशियल प्रॉफिट या फाइनेंशियल कोई मोटोज़ नहीं है हमारे।
जी सर, बिल्कुल सर, जमुना से आपको रोकना चाहूँगी, माफ़ कीजिएगा।
हम
एक जिम्मेदार होना और आप ये एस्पेक्ट लेके रख रहे हो कि इस वक्त हमारी ज़रूरत क्या है, आप उस वक्त उस ज़रूरत को जनता के सामने प्रेजेंट कर रहे हैं, वो भी तो एक बड़ी चीज़ है कि उस वक्त की ज़रूरत शिक्षा थी, जैसे सर ने बोला उस वक्त की ज़रूरत कोरोना के टाइम पे बच्चे पढ़ नहीं पा रहे थे, ज़रूरत शिक्षा थी, आप उस वक्त शिक्षा को हाईलाइट कर लेते हैं।
किया, दूरदर्शन ने किया है, अपनी क्लासेज चलाई हैं उस दौरान, और इसी तरह से जो मेडिकली जो शिक्षा उस समय देनी चाहिए थी तो अधिकतर मैसेज गए हैं मैक्सिमम, या डॉक्टरों के जो सलाहें थी या डॉक्टरों के जो सजेशन थे वो पहुंचाने की कोशिश की गई है।
जी बिल्कुल वही। जी।
हाँ,
जी सर बिल्कुल, कल्याणी भी चला, स्वस्थ भारत भी चलाया गया उस वक्त।
मैक्सिमम प्रोग्रामों में हमने उस समय डॉक्टर घर पर रहता था, उससे डायरेक्ट लिंक किया और वो टेलीविज़न पर दिखाया कि भाई आप क्या सावधानी रख सकते हैं, या आपको क्या करना चाहिए, या आपको क्यों नहीं डरना चाहिए, या डरना चाहिए, ये सब चीज़ें थी।
जी। हाँ जी। जी सर। सर एक बार हम आपको रोकना चाहूँगी यहाँ पे, संबित पात्रा जी देखिए कुछ बोल रहे हैं, डीडी न्यूज़ की तरफ जाना चाहेंगे हम। सर डीडी न्यूज़ के बारे में कुछ बताइए हमें, जनता जानना चाहती है डीडी न्यूज़ के बारे में, किस तरह से न्यूज़ करते थे उस वक्त, विश्वसनीय थी आपकी?
नहीं, अगर देखा जाए तो न्यूज़ तो उस ज़माने में जो शुरुआती टाइम था उस समय फिल्म कैमरे से हम करते थे, जाते थे फिल्म कैमरे से शूटिंग होती थी, फिर वो वापस ला करके उसको हमें कन्वर्ट करना पड़ता था, उसकी धुलाई होती थी, बी पॉजिटिव करके या पॉजिटिव किया जाता था, फिर कैसेट में बदल करके फिर जा करके उस पर जो है वॉइस ओवर करके तब हम उसको दिखाते थे।
जी। जी, बिल्कुल।
बड़ी लॉन्ग प्रोसेस थी।
जी। जी।
तो अधिकतर हम न्यूज़ में जो फोटोज़ हैं, छायाचित्र जिसको कहते हैं, वो ज़्यादा दिखाते थे।
जी।
हमारे पास विजुअल कंटेंट बहुत कम होता था, क्योंकि जो वीडियो कैमरा है ना वो तो बहुत देर में आया। ये तो वीडियो कैमरा तो हमारे यहाँ मुझे लगता है कि अस्सी इक्यासी से इंट्रोड्यूस हुआ है। उससे पहले जितने भी थे वो फिल्म कैमरे पर ही हमारी सारी शूटिंग होती थी।
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल।
और जब एक बार वीडियो कैमरा आ गया तो फिर तो बहुत आसानी हो गई, फिर तो न्यूज़ कवरेज करने में कोई दिक्कतें नहीं हुई, और हम जहाँ भी जा कर के वो न्यूज़ कलेक्ट करते थे और दूरदर्शन में आकर के थोड़ा उसकी एडिटिंग करके उसको दिखाते थे।
फिर चीज़ें बहुत आसान हो गई। जी। जी बिल्कुल। अशोक जी आपके पास यहाँ पे आना चाहूँगी, जिस तरह पहले मुश्किलें तो होती थी क्योंकि हमारे पास उतनी, अगर आप बात करें तकनीकी नहीं थी, हम स्ट्रांग नहीं थे उस वक्त। अब जैसे हम बहुत पावरफुल हैं, स्ट्रांग हैं तकनीकी के माध्यम में, अब मतलब वक्त की हम बात करें, वक्त कितना बचता है ऐसे में, क्योंकि समय सबसे बहुमूल्य है।
बात अगर तकनीकी की हो रही है तो आज आपको याद दिलाना चाहेंगे कि आज इंजीनियर्स डे भी है और अभियंता
जी सर, आज इंजीनियर्स डे भी है, आपको बहुत बहुत बधाई। मैं जनता को भी बताना चाहूँगी आज इंजीनियर्स डे भी है, आज हमारे दूरदर्शन का चौंसठवां स्थापना दिवस भी है, उसी कार्यक्रम में हम यहाँ पर मौजूद हैं।
बिल्कुल।
तो सबसे पहले सर मैं आपको पहले इंजीनियर्स डे की बधाई भी दे दूँ और अब आप बोलिए सर।
जी धन्यवाद। तो हमारी तरफ से भी बधाई, क्योंकि मैं एक इंजीनियर पहले हूँ तकनीकी तौर पे, इसीलिए मैं बार बार तकनीक पे आ जाता हूँ।
जी। जी सर, बिल्कुल। जी सर, इसलिए हम हम भी आपका बार बार तकनीकी के लिए आ रहे हैं सर।
हाँ, लेकिन मेन सरोकार तो हमारा जो है कंटेंट ही होता है, तकनीक तो पीछे से आती है।
जी सर। जी बिल्कुल।
तो इसलिए इन सब चीज़ों का बहुत महत्व है जो आप सब लोग साझा कर रहे हैं। जहाँ तक आपने पूछा कि इसमें समय का कैसे बचाव हो सकता है, समय कैसे बच सकता है, तो अब मीडिया के तौर पे हम प्रचार प्रसार करते हैं चीज़ों का, तो अगर चीज़ें तुरंत की तुरंत पहुंच जा रही हैं तो नेचुरल है कि समय बच जाएगा लोगों का। और चूँकि आज आज मीडिया चारों तरफ से सोशल मीडिया को भी उसमें जोड़ लें तो आज समय का वो नहीं, समय हमारे पास कितना है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि हम उसमें कितना देना चाहते हैं। सपोज करो जैसे हमें वो गाने सुनना है, फिल्मी गाने, पहले था कि हम चित्रहार के लिए इंतज़ार करते थे, शायद बुधवार और शुक्रवार को इंतज़ार करते थे, सब सेट करके रखते, तो टाइम कितना वेस्ट होता था। हमें चार दस गाने सुनने थे लेकिन हम चार दिन बर्बाद करते थे उसके लिए, एंटीना भी सेट करते।
जी।
आज ऐसा नहीं है, आज ठीक है अगर हमें मन किया तो हमने जो है किसी मीडिया चैनल में देखा या दूरदर्शन में आना है तो बाध्यता नहीं कि हम एक दिन बर्बाद करें या चार घंटे बर्बाद करें, नहीं, इमीडिएट आप सोशल मीडिया में जाएंगे, यूट्यूब देखेंगे, खट तुरंत जो उसको निकालेंगे।
जी।
तो समय का आज मुद्दा नहीं रह गया है क्योंकि मीडिया इतना सशक्त हो गया है और अप्रोचेबल हो गया सबके उसमें दायरा में आ गया है और थोड़ा डेमोक्रेटाइज भी हो गया है। पहले एक मोनोपोली थी, सरकार का मीडिया था तो उसमें मोनोपोली भी थी, हम लोग मन आए जो दिखाते थे।
बिल्कुल।
तो इसके बाद फिर और सरकार भी उसका पूरा का पूरा नियंत्रण होता था, तो मीडिया की जो भूमिका थी वो थोड़ी संकीर्ण थी। तो इसके बाद आप आपको याद होगा प्रसार भारती का एक बिल आया हुआ था, उसमें मीडिया को जो है सरकारी नियंत्रण से मुक्त करने की कवायद थी।
जी।
तो इसका मतलब ये था कि मीडिया को इतना स्वतंत्र किया जाए ताकि वो जो है समाज में अपनी भूमिका को बिल्कुल सही ढंग से प्रस्तुत कर पाए और उसका काफ़ी बेनिफिट भी मिला, लोग स्वतंत्र हुए, ज़्यादा इंटरफेरेंस नहीं हुआ।
जी।
तो हम लोग जो कंटेंट देना चाहते हैं, जो एक्चुअली हमारा जो एक्सपर्टाइज है, उसको हमें उसका यूज करते रहे और उस, उसकी वजह से इतनी अथेंटिक मतलब विश्वसनीयता बनी है और आज उसका जो है समुचित जनता लाभ ले पा रही है। मीडिया की तो भूमिका होती है, अगर हम कोई चीज़ रखते हैं, कोई सामाजिक परिवर्तन का मादा रखते हैं, समाज में कुछ करना चाहते हैं और मीडिया नहीं है तो बात कैसे पहुंचेगी?
जी बिल्कुल।
सपोज करो अभी मीडिया, हम तो तकनीकी आदमी, फिर हम कहेंगे अगर मीडिया के तौर पे बीच में हवा नहीं है तो आप मेरी बात ही नहीं सुन सकते, खूब चिल्लाते रहे हमारी बात ही नहीं जाएगी।
जी बिल्कुल, माध्यम का होना आवश्यक है।
तो मीडिया सबसे इम्पोर्टेंट है। तो इसलिए ये जो मीडिया है तो उसमें जो है हमारी क्या भूमिका है ये सब सर्वविदित है।
जी बिल्कुल।
जब हवा की इतनी महत्वपूर्ण भूमिका है तो ऐसे मीडिया की भूमिका है। और उसमें दूरदर्शन सरकारी यानी कि पब्लिक से नियंत्रित, उसकी तो कहने के पब्लिक से नियंत्रित और पब्लिक के लिए, हाँ बिल्कुल।
जी। जी। सरकारी जी, सरकारी और असरकारी बिल्कुल है। जी।
सरकारी का मतलब हमारा ये है कि डेमोक्रेसी में सरकारी का मतलब जनता से नियंत्रित और जनता के भले के लिए तो हम बेस्ट परफॉर्म कर सकते हैं और हम करते हैं, इसीलिए हमारी विश्वसनीयता है।
जी बिल्कुल। जी। जी बिल्कुल। जमलोकी सर, यहाँ पर आपका आना चाहूँगी, कभी यहाँ पर समय-समय पर समितियाँ भी बनाई गई हैं दूरदर्शन में और बेटरमेंट के लिए, उन समिति द्वारा किस तरह से कार्य किया गया अभी तक?
नहीं देखिए, समितियां तो कई बनाई गई। जैसे उन्नीस सौ बासठ में जब भारत चीन युद्ध हुआ तो कई लोगों को लगा कि हमने उतनी अच्छी भूमिका नहीं निभाई है जितनी निभानी चाहिए थी, तो इसके लिए एक समिति गठन की गई, चंदा समिति। तो उस समिति में और भी सदस्य थे, उन्होंने अपनी रिपोर्ट दी कि कैसे इसको और ज़्यादा एक्टिवेट किया जा सकता था। ऐसे ही उसके बाद भगवंतम कमेटी आई। भगवंतम कमेटी में भी जो कंटेंट है, जो और नए चैनलों की बात है, उस पर विचार किया गया। उसके बाद जो है इसको ऑटोनोमस बनाने के लिए एक वर्गीस कमेटी आई, जिन्होंने आकाश भारती नाम से इसको ये किया कि ये सरकारी नियंत्रण से अलग होकर के कैसे काम कर सकती है, या जैसे बीबीसी काम करता है वो प्योरली गवर्नमेंट के उस पर नहीं है।
जी।
तो उनके आधार पर भी हमारा प्रसार भारती का कुछ स्ट्रक्चर बना। और उसके बाद फिर जोशी कमेटी आई उन्नीस सौ बयासी में। कमेटियां लगातार आ रही हैं। उसके बाद सोनू सेन कमेटी आई, अभी फिर एक ऑडिट हुआ था उसकी भी एक कमेटी आई। तो कमेटियां बनती गई हैं और बीच-बीच में उनकी सलाह कुछ कुछ एक्सेप्ट की गई हैं, कुछ एक्सेप्ट नहीं की गई हैं, कुछ फ़ायदे हुए हैं, कुछ नहीं हुए हैं। लेकिन कुछ जगह थोड़ा सा चूक हुई है, मैं ये मानता हूँ।
जी।
जैसे कि शुरुआत थी, जो ऑल इंडिया रेडियो है, आकाशवाणी है, आकाशवाणी जब वेस्ट में शुरू हुआ था तो हमारे यहाँ भी तुरंत उसी समय शुरू हो गया। लेकिन दूरदर्शन के मामले में ये हुआ कि दूरदर्शन बीबीसी ने 1936 में शुरू कर दिया था। बाकी जो यूरोपीय देश हैं उनमें जो है विश्व युद्ध खत्म होते होते सारे देशों में टेलीविज़न आ गया था।
जी।
लेकिन हमारे यहाँ सोचते ही रहे कि ये शुरू करना चाहिए, नहीं शुरू करना चाहिए, हम एक गरीब देश हैं, इस पर बहुत पैसा लगेगा, तो इसमें हमारा बहुत टाइम निकल गया।
जी।
और वो टाइम ये समझ लीजिए कि उन्नीस सौ उनसठ में हम शुरू कर पाए, जबकि अगर वही चीज़ हम पैंतालीस छियालीस में शुरू हो जाती या भारत स्वतंत्र होते ही अड़तालीस उनपचास में शुरू हो जाती तो हम और आगे होते।
जी।
ऐसे ही एक दूसरा ये जैसे कलर टेलीविज़न जो हमारे यहाँ आया, तो कलर टेलीविज़न बाकी देशों में बहुत पहले आ गया था, लेकिन हमारे यहाँ तब भी यही बात हो रही थी कि ये हमारे लिए उचित होगा या अनुचित होगा या फ़ायदेमंद होगा, कैसे हमारा गरीब देश इसको मूल्य झेलेगा। तो बहुत देर में वो तो एशियाई खेल आ गए और एशियाई खेलों में जो है समिति ने डिसाइड किया कि भाई ये जो एशियाई खेल हैं इनका प्रसारण कलर होना चाहिए, तो तब जा कर के कलर वो हो पाया।
जी बिल्कुल, आप देख सकते हैं कि हमारी टीवी स्क्रीन इस वक्त दूरदर्शन कई तरह के कार्यक्रम दिखाता है, वो प्रकृति से संबंधित हो, सर्वधर्म समभाव से संबंधित हो, विभिन्न तरह के कार्यक्रम दूरदर्शन प्रसारित करता रहा है। यही वजह है कि दूरदर्शन की विश्वसनीयता लगातार बढ़ती भी जा रही है। गुणानंद जी, आपके पास यहाँ पे आना चाहूँगी, एक पत्रकार के तौर पर आज आप दूरदर्शन को कहाँ देखते हैं?
देखिए, मैं टीआरपी की बात नहीं करूँगा, लेकिन मैं ये जानता हूँ कि अगर, क्योंकि भारत भारत में तरह तरह की बोलियाँ हैं, अलग अलग राज्य है, मतलब भाषाई विविधता है, और जो दूरदर्शन का जो प्रयास है कि क्षेत्रीय भाषाओं को प्रमोट करना, भाषाओं का संरक्षण और संवर्धन करना, वहाँ की संस्कृति और वहाँ की सभ्यता, उनकी विरासत, मतलब एक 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 डॉक्यूमेंट तैयार करके दे रहा है, मतलब सदियों तक रहेगा।
जी।
वो दूरदर्शन का काम जो है वो दूसरे प्राइवेट चैनलों से बिल्कुल अलग है कि हम लोग अपनी सभ्यता, अपनी संस्कृति, अपनी विरासत और अपनी परंपराओं को बहुत महत्व देता है दूरदर्शन।
बिल्कुल अलग है।
और एक बड़, ये बहुत बड़ी बात है क्योंकि आ, सारे जैसे आ, सर अशोक सर ने बताया है कि हमारा प्रॉफिट मोटिव नहीं है, तो ये जो संरक्षण है, सबसे बड़ी बात यह है कि जो यूनेस्को की हमारी जैसे उत्तराखंड में कई भाषाएं विलुप्त होने के कगार पे है और उनको उनको महत्व दे रहे हैं।
जी। जी बिल्कुल। बिल्कुल, यहाँ पे दूरदर्शन द्वारा गुणानंद जी माफ़ कीजिएगा, आपको रोकना चाहूँगी, हमारे कार्यक्रम का समय यहाँ पे ख़त्म हो रहा है, इसलिए आपको रोकना चाहूँगी।
ये इसमें इसमें हाँ।
बिल्कुल, फिर कभी हम बात करेंगे इस उसमें। आपका सर यहाँ पर सुकुमार जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका इतनी महत्वपूर्ण जानकारी देने के लिए। जमलोकी जी आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद और गुणानंद जी आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद हमारे को इतनी महत्वपूर्ण जानकारी देने के लिए।
ठीक, thank you, धन्यवाद।
तो जब तो दर्शकों, जैसे कि आप जानते हैं चौंसठ वर्ष दूरदर्शन अपने पूरे कर चुका है। इन चौंसठ वर्षों के सफ़र की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर विश्वसनीयता जो शुरुआत में थी वो लगातार बनी हुई है और जैसे कि आप जानते हैं कि विभिन्न तरह के कार्यक्रमों का प्रसारण यहाँ पर दूरदर्शन के माध्यम से किया जाता है। फिर शिक्षा की बात हो, चाहे वो स्वास्थ्य से संबंधित हो या फिर सरकार की जो भी योजनाएं हैं, आप बेहतर तरीके से सिर्फ और सिर्फ आप दूरदर्शन में ही देख सकते हैं। इसलिए ज़रूरी है कि आप दूरदर्शन से लगातार जुड़े रहें। नमस्कार।